India TV YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
Mamata Banerjee बंगाल में कोरोना के बढ़ते संक्रमण के लिए तो पहले से ही बीजेपी की रैलियों को जिम्मेदार ठहरा रही थीं। अब उन्होंने मोदी सरकार पर वैक्सीन को लेकर भी निशाना साधा है। ममता ने प्राइम मिनिस्टर को एक चिट्ठी लिखी है। ममता ने इस लेटर में बंगाल में किस तरह से उनके इस चिट्ठी को लेकर चर्चा हो रही है ये भी आपको बताते हैं। अपनी चिट्ठी में ममता ने लिखा कि मोदी सरकार ने वैक्सीन वितरण के लिए जो नई वैक्सीन नीति बनाई है वो बिल्कुल खोखली है। प्रधानमंत्री की ये नीति जिम्मेदारी से बचने के लिए अफसोसजनक कदम है। ममता ने मोदी को लिखा है कि जब कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं तो केंद्र सरकार केवल बयानबाजी कर रही है। बंगाल सरकार वैक्सीन खरीदना चाहती थी लेकिन केंद्र ने इसकी इजाजत नहीं दी। ममता के लेटर पर बिना देर किए बीजेपी ने कड़ा पलटवार किया। बंगाल बीजेपी अध्यक्ष दिलीप घोष को सुनिए।
पहला वैक्सीन जो आया था उसमें से उन्हीं के लोगों ने चोरी कर लिया था एयरपोर्ट से, और जिनको नहीं लेना चाहिए था टीका उनके नेता लोग जाके पहले ले लिया। स्वाभाविक है, हिसाब की बात है। तो कम हुई है तो वो सहयोग करे, कोई प्रॉब्लम नहीं। आज तो सरकार घोषणा भी कर दी 18 साल तक सबको टीका मिल जाएगा, समय पर मिलेगा। जिन्होंने राशन तो लोगों तक नहीं पहुंचाया वो वैक्सीन की क्यों बात कर रहे हैं। और लेटर लिखने से क्या, जब प्रधानमंत्री उनको लेटर लिखते थे वो नहीं आए, बार बार इनकार किए। अब जो जाने का समय हो गया, रोने से क्या होगा।
फिलहाल वक्त एक ब्रेक का हो चला है। ब्रेक के बाद देखिए आज 24 घंटे में सामने आए कितने कोरोना के मामले।
नमस्ते, मैं हूं मीनाक्षी जोशी। वीडियो और खबरों से अपडेट रहने के लिए India TV YouTube channel subscribe करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। जुड़े रहें India TV के साथ।